नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, ये Gs 1st paper की जो कॉपी है वो पीसीएस में 8वीं रैंक लाने वाले SDM Vivek Singh की कॉपी है, जो pcs 2021 में अभी इन्होंने टॉप किया है। तो इनकी कॉपी को देखेंगे, इन्होंने अपना answer writing किया है Gs 1st, 2nd, 3rd, 4th और एसे और हिंदी की। वो सारी वीडियो मैं आपसे लोग को एक एक वीडियो के माध्यम से दे दूंगा। साथ ही में इनकी जो स्ट्रेटजी रही है प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के और मुख्य परीक्षा को लेकर के, उनके marksheet भी आप सभी लोगों से शेयर करी जाएगी। और सबसे बड़ी बात, इनकी खुद की भी जो वीडियो है, अभी हम प्रयागराज जैसे ही पहुंचेंगे कल और परसों में कोशिश रहेगी कि सबसे पहले इनकी वीडियो लेकर के पूरी डिटेल से शुरुआत से कैसे इन्होंने पढ़ाई की वो सारी चीज़ें डिस्कस करके हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से भी प्राप्त करवाएंगे। लेकिन अभी इनकी ये जो वीडियो की सिलसिला है, जो टॉपर्स के जितने भी हमको मिलते चलेंगे, जो जैसा उन्होंने answer writing किया है, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम सभी हम आप सभी लोगों को दिखाते चलेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये, अ, वीडियो अच्छा लगे तो आप सभी लोग लाइक ज़रूर करिएगा। ऐसे करके चैनल पे आपको पता है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अन्य भर्ती विभाग की तरफ से जो भी महत्वपूर्ण अपडेट होती है आप सभी लोग को सबसे पहले सबसे सच्ची और अच्छी, अ, अपडेट आप सभी लोग के पास पहुँचाई जाती है। और आर ओ आर ओ 2021 की भी अपडेट आप सभी लोग को दे दी है मैंने, उसकी भी सूचना आप सभी लोग को देता रहूँगा। तो चलिए बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, दिखा देते हैं आपको। तो जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इस स्क्रीन पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, ये विवेक सिंह जी की कॉपी है जनरल स्टडी फर्स्ट पेपर में, ये इनका। और उसके बाद आप सभी लोगों को बता दें दोस्तों कि इनका रोल नंबर और कॉन्टैक्ट नंबर हाइड किया गया है। आइए नीचे सीधे हम चलते हैं, इन्होंने कैसे अपने प्रश्नों को लिखा है, कैसे देखा है। इंग्लिश मीडियम में जो भी छात्र हों देख सकते हैं। और ऐसे करके सीक्वेंस में आप सभी लोगों को जितने भी लोग टॉप, अ, किए हैं, जो भी सेलेक्ट हुए हैं, उन सभी की कॉपियों की भी आप सभी लोगों को दिखाई जाएगी। तो चलिए वीडियो बने रहें, आइए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो एनालिसिस किया गया, इनके पूरे जो, जो इन्होंने लिखा है, answer writing की है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर है जो कि, और इनके, अ, मार्क हैं और ऑब्टेंड मार्क हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे दे दी गई हैं। और आपको बता दें ये किसी संस्था द्वारा इनका कराया गया है जिस, जिस पे इन्होंने लिखा है। आइए देखते हैं इन्होंने क्या शुरुआत की है। तो प्रेजेंटेशन इनका गुड रहा है। पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। भूजल की अपरदनात्मक और निक्षेपणात्मक क्रिया द्वारा निर्मित भू आकृतियों का वर्णन कीजिए। तो इन्होंने अपने ही इंग्लिश मीडियम में ही इंग्लिश में answer writing इसका किया है। देख सकते हैं जो लोग भी इंग्लिश में लिखने वाले लोग हैं तो उनके लिए ये एक समझ वाली चीज़ हो सकती है और अपने आप में कुछ गलतियां हुई हों तो इनके कॉपी को देख करके आप सभी लोग सुधार भी कर सकते हैं। हालांकि बहुत ही बेहतरीन लिखा है इन्होंने, डायग्राम के साथ में ही सारी चीज़ें लिखी हैं। और इसकी जो पीडीएफ है, जो भी छात्र प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल पे एक लिंक, अ, वीडियो के लिंक में एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा मैं टेलीग्राम की, वहाँ से आप सभी लोग जुड़ करके इस पीडीएफ को प्राप्त कर पाएंगे और इसकी एनालिसिस आप सभी लोग बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो इन्होंने अच्छे से लिखा है इस मैटर को लेकर के, भूजल की अपरदनात्मक की भू आकृतियों का वर्णन को लेकर के, और इसकी अच्छे से डायग्राम भी बनाई है। डायग्राम भी आप सभी लोग देख सकते हैं, पूरा डायग्राम के साथ में ही जितने भी आंसर की लिखा है इन्होंने डायग्राम के साथ में ही लिखा है। और यहाँ पे भी चलें नेक्स्ट में तो एक पेज में और दो पेज में, हालांकि ज्योग्राफी में मेरा कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं है दोस्तों, लेकिन हम आपसे लोगों को दिखा दे रहे हैं। तो इनकी ये कॉपी है और इन्होंने अच्छे से बहुत ही खूबसूरत ढंग से डायग्राम बना बना करके सारी चीज़ें लिखी हैं। तो दूसरा प्रश्न इनके सामने क्या था, क्लाउड बर्स्ट यानी बादल का फटना से आप क्या समझते हैं, जलवायु परिवर्तन से कैसे संबंधित हैं। सबसे पहले इन्होंने क्या करा है, क्वेश्चन पढ़ते ही सबसे पहले इन्होंने अंडरलाइन किया है उन शब्दों पे जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ठीक है, उस पर जो है इन्होंने अंडरलाइन किया है। फिर उसके बाद इसकी answer writing करनी शुरू कर दी गई है। हालांकि टीचरों के द्वारा जो भी थोड़ी बहुत चीज़ें बताई गई वो रेड पॉइंट से यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे भी इन्होंने काफ़ी अच्छे से लिखा है और बहुत ही अच्छे तरीके से इसे यहाँ पे डायग्राम बना करके सारी चीज़ों को समझाया है, ठीक है। और यहाँ पे इनको साढ़े पाँच नंबर उसके हिसाब से मिला है। हालांकि नंबर का जो प्रारूप है ऊपर ही हमने आप लोगों को दिखा दिया था। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में वनों के वितरण और उसके निर्धारण कारकों पर चर्चा कीजिए। तो इन्होंने इसको भी बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है, अंडरलाइन किया है, सबसे पहले अपने प्रश्नों को ही देखा है, समझा है, फिर उसके बाद लिखना शुरू किया है। फिर यहाँ पे भी अच्छे से डायग्राम बनाए इन्होंने और पूरा किस प्रकार से होता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे करके इन्होंने दिखाई हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन है, औपनिवेशिक भारत में रेलवे का प्रारंभ और विस्तार ब्रिटिश हितों को पूरा करने तक सीमित था, विश्लेषण करना है। यहाँ पे भी इन्होंने अंडरलाइन किया सबसे पहले प्रश्न को। दोस्तों आपको बता दें, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो, सबसे पहले आप प्रश्न को एक बार पढ़ें। देखिए जो मेंस के जो प्रश्न होते हैं ना, वो तो मिलते जुलते ही प्रश्न, ऐसा लगेगा कि हम आ, किसी एक विषय में आ रहा गांधी जी, अब दिमाग में गांधी जी के विषय में सारी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन उनके किसी पहलू के विषय में चीज़ें पूछी जा सकती हैं, उसको समझना जरूरी। इसलिए सबसे पहले आप क्वेश्चन पे फोकस करें, प्री हो चाहे मेंस, आंसर मोस्टली उसी में ही सब कुछ रहता है, ठीक है। यदि आपने पढ़ाई की है तो, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़े तो ही आंसर प्रश्न में ही आपको आंसर मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। अब देख लीजिए यहाँ पे स्क्रीन पे फोर्थ क्वेश्चन को भी इन्होंने अच्छे से ही लिखा है, बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है और बहुत ही सुसज्जित तरीके से इन्होंने मार्मिक तरीके से लिखा है। हालांकि हम ये पूर्ण रूप से उम्मीद कर सकते हैं मेंस में इन्होंने इससे भी बेहतरीन तरीके से लिखा है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सुभाष चंद्र बोस के योगदान की चर्चा करना है। इसमें भी सुभाष चंद्र बोस के विषय में, स्वतंत्रता आंदोलन के विषय में इन्होंने चर्चा किया है और काफ़ी अच्छे से बताया है, समझाया है। इसमें साढ़े चार नंबर इनको प्राप्त हुआ है। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन में कौन-कौन कारकों ने प्रेरित किया था और इन इसने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में कैसे योगदान दिया है, इसके विषय में भी इन्होंने काफ़ी अच्छे से लिखा है। और जो टीचर हैं उनके द्वारा भी यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, समझाई गई हैं कि क्या आप कर सकते थे बेहतर तरीके से और भी। तो हालांकि गलतियां सभी के कॉपी में थोड़ी बहुत तो होती हैं, उसका सुधार करके ही यही नतीजा है जो आप आज आप सभी लोग देख रहे हैं कि बहुत ही कम उम्र में SDM के पद पे विराजमान हो चुके हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन इनका, भारतीय समाज में आदिवासी लोगों के एकीकरण के लिए नेहरूवादी नीति के बारे में चर्चा करें। तो नेहरूवादी जो नीति है, इन्होंने अपने भाषा में जो भी समझा है उसको बहुत अच्छे से यहाँ पे डिस्क्राइब किया है। हालांकि इसको इन्होंने एक पेज में ही डिस्क्राइब किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड महामारी के दौरान महिलाओं से संबंधित शैडो महामारी की समस्या भी देखी गई। शैडो महामारी के कारणों और उपचारों का उल्लेख करना है। तो शैडो महामारी जो भी है, शैडो पैंडमिक के विषय में थोड़ी जानकारी दी है, फिर काजेज बताए हैं उसके, फिर उसके बाद यहाँ पे इन्होंने रेमेडीज़ वगैरह यहाँ पे डिस्कस की है। फिर उसके बाद इसमें भी इनको साढ़े तीन नंबर की प्राप्ति हुई है। नौ नंबर क्वेश्चन था इनका, उत्तर प्रदेश बढ़ती जनसंख्या के कारण किन चुनौतियों का सामना कर रहा है, समझाइए कि नवीन जनसंख्या विधेयक 2021 यूपी इन चुनौतियों से निपटने में कैसे सहायक हो सकता है। तो इसके विषय में इन्होंने लिखा है, काफ़ी अच्छे से यहाँ पे समझाया और अच्छा नंबर प्राप्त किया है, साढ़े चार नंबर यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध स्वतंत्रता और मुक्ति के लिए इतिहास के सबसे अद्वितीय संघर्षों में से एक था, टिप्पणी करना है। तो इन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वार को पहले डिज़ाइन किया है कि कैसे कैसे क्या चीज़ें हुई हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करते हुए आगे बढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहरी बाढ़ की समस्या एक नई आपदा प्रवृत्ति के रूप में उभरी है, शहरी बाढ़ क्या है, इसके नियंत्रण के लिए समाधान और सुझाएं क्या क्या हैं। तो ये है दोस्तों, देख सकते हैं आप सभी लोग स्क्रीन पे, और इसको इन्होंने दो पेज, तीन पेज और साथ ही में तीन पेज में इसका आंसर पूरा किया है। और ये है वर्षा के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करना है। बारह नंबर जो क्वेश्चन है, वर्षा का बाद बदलता रूप भारत में सामाजिक आर्थिक जीवन को किस प्रकार प्रभावित कर रहा है। तो हेडिंग के साथ में इन्होंने लिखना शुरू किया है, तीन हेडिंग दी है इसमें और कुछ प्रारूप भी दिखाए हैं यहाँ पे वर्षा का, और इसको भी चार पांच पेज में लिखा है इन्होंने। सात नंबर इसमें इनको प्राप्त हुआ है, तो काफ़ी अच्छा इसको लिखा है, आप सभी लोग देख सकते हैं। और टेलीग्राम पे जो भी जुड़ जाएं वहाँ से इनको सभी लोगों को ये पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। तो टेलीग्राम का लिंक भी दे देंगे, और जिनको न मिले तो वो टेलीग्राम पे UPPSC daily news search करके वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। क्या आप इस नेक्स्ट क्वेश्चन इनका, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि वर्तमान समय में सीमाएँ सीमांतों का स्थान ले रही हैं? तर्कसंगत दलील आपको देना है यहाँ पे। क्वेश्चन को अंडर लाइन करते हुए इन्होंने शुरुआत की है, काफ़ी अच्छे से लिखा है और इसको मैंने पहले ही पढ़ लिया था, बहुत ही अच्छे से लिखा है इन्होंने काफ़ी पेज में, तो नंबर इनको मिला है पाँच नंबर इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन इनका ये है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर के विचारों में कई बिंदुओं पर मतभेद थे, लेकिन वे अपने उद्देश्य और विचारधाराओं से एकजुट थे। टिप्पणी करना है। तो यहाँ पे डिफरेंसेस कुछ दिया है इन्होंने रविन्द्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी को लेकर के, फिर उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्क्राइब की हैं और इनको यहाँ पे साढ़े छः नंबर प्राप्त हुए। तो काफ़ी अच्छा लिखा है इन्होंने यहाँ पे, क्योंकि आठ में साढ़े छः इनको वहाँ पे, और वो जो क्वेश्चन था ग्यारह नंबर उसमें सात नंबर प्राप्त हुआ था।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन भी देख सकते हैं आप सभी लोग स्क्रीन पे। और बाकी दोस्तों यही रहा इनका मेंस जीएस फ़र्स्ट पेपर को लेकर के राइटिंग की जो शैली है, और इसमें भी कुछ सुधार इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से की है। तो देख सकते हैं स्क्रीन पे। बाकी वीडियो आप सभी लोगों को अच्छा लगे तो आप सभी लोगों को जीएस सेकंड, थर्ड, फोर्थ और साथ ही में हिंदी और इसी के भी इनके जो आप Answer Writing है वो भी आप सभी लोगों को वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। साथ ही में इनके साथ भी वीडियो कोशिश रहेगी कि बना करके आपके साथ शेयर किया जाए। वो सारी चीज़ें जो आप सभी लोग एक चयनित छात्र से जानना चाहते हैं, वो भी तब जब किसी उच्च पद पे व्यक्ति का सिलेक्शन हुआ है। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, हमारा मनोबल बढ़ाएं ताकि हम आप सभी लोगों के लिए और भी अच्छे तरीके से कार्य कर सकें, क्योंकि आपका सपोर्ट और सहयोग हमारे लिए बेहद ही ज़रूरी है। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।